साथियों, मैं आपका अपने चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूँ। किसान साथियों, आज मैं आपको दिखाने वाला जो हूँ किसान साथियों, ये एक रेतीला खेत है। रेतीला खेत किसान साथियों, और इसमें जो आप ये पॉपुलर देख रहे हैं विमको 109 वैरायटी के किसान साथियों, ये पॉपुलर हैं और तेरह बाई तेरह की दूरी पर किसान साथियों ये पॉपुलर लगे हुए हैं। कई किसान साथी पूछते रहते हैं कि रेतीले खेत में कौन सी वैरायटी लगाए या उसमें जो वैरायटी लगाए वो अच्छी होगी या नहीं होगी। तो किसान साथियों, ये विमको 109 वैरायटी है और तेरह बाई तेरह की दूरी पर लगे हुए हैं। ये देखिए किसान साथियों, मैं अगर पास से भी दिखा दूँ, ये खेत आपको रेतीला खेत, ये देखिए रेतीली किसान साथियों इसकी मिट्टी है। और किसान साथियों इसमें आप देख सकते हैं ढाई साल के पॉपुलर हो चुके हैं और 24-25 इंच इनका साइज भी हो चुका है। आइए मैं आपको और भी पेड़ दिखा देता हूँ। देखिए किसान साथियों, 24-25 इंच के पेड़ और बड़ा ही अच्छा प्लॉट किसान साथियों। ये साढ़े आठ बीघे का प्लाट जो है रेतीले खेत में खड़ा है, क्योंकि इसमें हम और किसी फसल की इतनी अच्छी उम्मीद तो नहीं कर सकते रेतीले खेत में, क्योंकि किसान साथियों इतनी ताकतवर ना होने की वजह से इसमें और कोई फसल जो है इतनी अच्छी नहीं हो पाती और जो है उससे हम अच्छा मुनाफा नहीं कमा पाते। लेबर किसान साथियों हमको पूरी देनी पड़ती है, चाहे हमारी फसल कम हो या ज़्यादा हो, लेबर जो चार्जेस है हमें पूरे देने पड़ेंगे। तो किसान साथियों इसमें सबसे अच्छा विकल्प यह है कि हम इसमें poplarkikheti करें और वो करें कैसे, इन खेतों को तैयार कैसे करें। तो किसान साथियों आप मेरे सामने देख पा रहे हैं तेरह बाई तेरह की दूरी पर विमको 109 वैरायटी के पेड़, आप इनकी हाइट चेक कर सकते हैं। ढाई साल के किसान साथियों ये पेड़ हो चुके हैं। तो किसान साथियों इन्होंने जो ये पेड़ लगाए थे इस खेत को तैयार करने से पहले पहले इन्होंने इसमें जो प्लो होता है, पलटू जिसको आम भाषा में हमारे यहाँ पर बोला जाता है, जिससे मिट्टी पलटी जाती है, वो इसमें फिर फिर वो आगे किसान साथियों कंप्यूटर जो करा होता है लैंड लेवलर, वो लगवा के किसान साथियों इन्होंने इसमें साढ़े आठ बीघे खेत में किसान साथियों बीस से इक्कीस ट्रालियाँ जो है देसी खाद की डाली थी। और उसके बाद किसान साथियों इन्होंने इसमें जो है सरसों की बुआई करके फिर इसमें अब इन्होंने poplar लगाए थे। और उसके बाद किसान साथियों इन्होंने इसमें गन्ने की बिजाई की थी। गन्ना तो हालांकि इसमें ऐसा कैसा नहीं था, लेकिन जो poplar थे वो एक हैरान करने वाले साइज में तैयार हुए, एक बड़े अच्छा साइज इन, इन्होंने लिया, जो कि आप मेरे सामने देख भी पा रहे होंगे। तो किसान साथियों ऐसा कुछ नहीं है, अगर आपके पास रेतीली ज़मीन भी है, अगर हम उसको अच्छे से तैयार करेंगे, अच्छे से मेहनत करेंगे। दूसरी बात किसान साथियों, रेतीली जो ज़मीन होती है उसमें किसान साथियों हमको पानी जो है थोड़ा ज़्यादा देना पड़ता है। जैसे हम मान लो कोई अच्छी ताकतवर ज़मीन है, डाकर ज़मीन है, चिकनी मिट्टी की, मंथ में दो बार पानी देते हैं poplar में, तो हमको कम से कम इसमें तीन चार बार हमको इसमें पानी देना होता है, क्योंकि इसमें किसान साथियों पानी देने का कोई नुकसान नहीं है, हालांकि फ़ायदा ही मिलेगा। हालांकि इतना फ़ायदा हमको चिकनी मिट्टी में या किसी ताकतवर ज़मीन में पानी देने का नहीं मिलता जितना रेतीले मिट्टी में मिलता है, क्योंकि किसान साथियों साथ के साथ पानी को सोख लेती है और पेड़ जो है थोड़ी थोड़ी करके अपना नमी प्राप्त करते हैं और अच्छा साइज़ ले लेते हैं और गिरने के चांस भी किसान साथियों बहुत ज़्यादा कम होते हैं इन खेतों के अंदर। अगर किसी भाई को रेतीले खेत में पॉपुलर लगाने हैं तो ये आपके सामने एक रिज़ल्ट है विम्को109 वेराइटी का, जो आप मेरे सामने देख पा रहे हैं किसान साथियों। हालांकि हो सकता है इस बार ये पॉपुलर कट जाएं, क्योंकि एक दो दिन पहले भी जो इनको देखने के लिए ठेकेदार वो आए हुए थे। बाकी चलो जब बिकेंगे नहीं बिकेंगे, लेकिन हमारा मेन मकसद आपको दिखाना कि रेतीले खेत में भी आप एक अच्छी फसल जो है ले सकते हैं, अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं और फसलों के मुकाबले। तो किसान साथियों, रेतीला खेत तैयार करने के लिए मैंने और भी वीडियो बनाई है, आप उनमें क्या-क्या डोज डालकर उनको तैयार कर सकते हैं। हालांकि ज़्यादा बेटर आपके लिए यही रहेगा, जैसे आपके पास रेतीला खेत है तो आप उसमें ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में देसी खाद डालें, क्योंकि किसान साथियों दो से तीन महीने के बाद ही वो ज़मीन को ताकतवर बनाता है और दो से तीन महीने के बाद किसान साथियों उसकी मिट्टी जो है वो बननी स्टार्ट हो जाती है, जो कहीं ना कहीं रेतीले खेत में कुछ ना कुछ मिट्टी जो बदलने का है वो काम तो करती है। उसके साथ साथ हम उसमें जैविक खाद भी डाल सकते हैं, केंचुआ खाद भी किसान साथियों हम उसमें डाल सकते हैं, तो इनका भी इसके अंदर कोई नुकसान नहीं होगा। लेकिन मुर्गी खाद भी डाल सकते हैं, जैसा जोन सा भी मर्जी खाद डालें आप उसमें, देसी जैविक जैसा भी। उसके साथ साथ आप उसमें एक बार पानी ज़रूर लगा दें, एक या दो बार पानी भर दें, क्योंकि इससे जो है खाद की जो गर्मी है जो एकदम फसल को नुकसान ना पहुंचाए वो थोड़ी कम हो जाती है। और कहीं ना कहीं किसान साथियों खाद अच्छी तरह मिट्टी में मिक्स भी हो जाता है, जो उसके अंदर ताकतवर चीज़ें होती है वो पानी के द्वारा थोड़ी ज़मीन में अंदर तक जाने का काम करती है, जिससे आपको थोड़े और लंबे समय तक फसलों में ज़्यादा एक्स्ट्रा खाद डालने की ज़रूरत ना पड़े, उसका काम करती है। तो किसान साथियों, आपकी आज को जानकारी कैसी लगी मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। नए साथियों से कहना चाहूँगा चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।